अगर कैनेडा में आते हो तो यह सारी चीजों के लिए राड़ी रहना क्योंकि दिस इज नॉर्मल लाइफ हेर और सीडिये को क्लियर करने में मेरी बाठ लगी और अभी यह सारी की सारी पड़ी हुई है क्लियर करने के लिए अगर बंदा यहां पे गिरे ना बिल्कुल बीच अगले लोग आएगा जो हमारी सीरी चल रही है कंटिनियों होगी लेकिन यह पर स्नौस्टों माया हुआ है और कैसा मोसम है नोवा स्कोशिया अपडेट तागी आपको नोवा स्कोशिया की विसासास में मिलती रहे कि यहां पर कितनी बुरी हालत है और कितने जारा स्नोप पर आपकी होई है एनिवेश लेलकम बेक टूंडा व्लोग यह नहीं हैं मेक शुर चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना कमेंट करना का सिल लिए लाइट स्टार्ट इस वीडिए विडिए तो यहां पर कल रात की शुरू हूँ है कुश्य नोधास बग्ये और अभी सुबा के यहां पर नो बज गया लेकिन अभी तक स्नो रुकी नहीं है और इतनी बुरी हाथ बाहर हो रही है मैं देखकर है रहान हो गया इस साल का यह सबसे पहला विंटर स्टॉम है जो इतना बुरा आया है अभी मैं जा रहा हूं नीचे स्नो उठाने के लिए क कि हमें गाड़ी निकालनी है तो उसके लिए स्नो उठानी पड़ेगी फिर आपको अच्छे से दिखाता हूं कि स्नो कितनी पड़ी हुई है लेकिन सबसे बड़ा फाइदा यह नवास कोश्य हम रहने का कि यहां पर बस एक बार पढ़ जाती है जितनी पढ़नी है बाद मे काफी था नहीं पड़ती लेकिन अभिंदो से आप देखो जरा बाहर पढ़ रहा है आपको이 लेकिन बाहर स्नो पढ़र रही है घ्र पर गाड़ी निकालेंगे पदानी कैसे अब नीचे आखरी पदा चले का इतनी ज्यादा सनो थंड रही है टेमपरिचर इतना ज्यादा कम नहीं है बस माइनस एक माइनस दो है क्योंकि जब सनो पढ़ती है उस पर नीचे जलकि फिर मैं आप से बार करता हूं जाता हूं जैसे कि यह मेरे टेमपर्लैंड के शूस लेकि टेमपर लेंड के शूस पूस्म काम कर जाते हैं क्योंकि इनके अंदर बरफ नहीं जाती और साथ में लेकर आपनी साथ में अगए स्क्राइब पर पहन कर नीचे जाओंगा अगर ऐसी चला गया नीचे पिर तो मेरी बैंड बज ज और इतनी इतनी तो यहीं पर पड़ी हुई है दिर्वाजा खोलते ही मेरा आधा जो शूद है ना वही अंदर चला गया और यहां से आपको पता चल रहा होगा कितनी पड़ी है गारी का हाल देखो क्या बना हुआ है लेकिन थंड इतनी जादा नहीं है लेकिन स्नो काफी अभर यहां से में आपको कंपेर करकाता घा खटाता हूं यहां हो पर इ Wyatt अधना हो जा जो है इसंड़ाइक तर में थालूंगा तरह लेकिन इक दो लगवां कितने ज्यादा लग रहे हैं और पेड़ों के सारसाथ घर बीच में आगई है देखो किस तो इस नूद तो यहां निकल रही है देखो अब पता चल रहा है कि गाड़ी चल जाएगी कि जो रोड के उपर इसनी जास नहीं है इतनी साइट पर है क्योंकि नोड़ से उठा दी है अब यह जो उपर पड़ी हुई यह दुबारा पड़ी हुई है जो पार में पड़ी थी अंचे बढ़े अंटर ना पड़ेगा यहां से यहां से बहुत द्यान से उतरना पड़ेगा आगर हम प्रसल के तो हम गिरेंगे लेकिन प्रसल नहीं है यह वली इसनौ में क्योंकि जिस नो जिस नो इस नारीक आई इस की ओपर फिसल नहीं होती है बहुत जाधा पड़िया यार देखो टीट को दाट चल रहा है अगर बदा यहां पर गिरे ना बिल्कुल बीचलंकि अंदर गिर जाएगा सो अभी डेख रहे होंगे लिए आधे जाधा पैर हंदर जा रहरे हैं अभी उताना पड़ेगा तो यही पर शवल बगारा रखे हुए हमने पहले वहां पीशे रखते थे पीशे से उठाकर लेकर आने काफी मुश्कील है तो यह बड़ा बड़ा शवल है इसके साथ इजली उठा हो जाती है और अब मुझे ग्लफ पहनने पढ़ेंगे क्योंकि यह है मैटल और मैटल को मैं हाथ लगा रहा अब ही सबसे पहले गलफ पहनने पढ़ेंगे क्योंकि ठंड वैसे इतनी फील नहीं हो रही अब हाथ ठंड होने लग गया है लेकिन उतनी जादा भी नहीं है जैसे माइनस दस माइनस तंदा इसको कहते है लेकिन पंगा यह है कि अब शवल लोहे का बना हुआ है जिसको वह मुश्किल है तो अगर आप भी नीचे आ रहे हो मेक शूर अच्छे से ऐसे त्यार होकर आना फुल रैडी होकर आना फिर स्नों उठाना और अभी चलो उठाते हैं तो देखो कितनी जादा बड़ी होई है साफ पला जड़ रहा है स्नों का जब हम अब क्लीन कर रहे हैं तो कितनी जादा है देखो अभी मैंने थोड़ी सी उठाई है और यह पूरा शवल फिल भी हो गया है अब इसको उठाकर एसे साइड पे रख देंगे हम अगर अब यह देखो मैंने इतनी सी स्नों उठाई है और आप यह आपको डिफेंस लिख रहा होगा कितना जादा डिफेंस हो गया है यही है इस नो इतनी जादा पड़ी हुई है अभी हम इस नीचे सारी उठानी पड़ेगी क्यों गाड़ी निकालनी और गाड़ी यह से निकल ने सकती जब तक हम स्नौनी उठाते हैं अभी मैं एक और शवर लेकर आया हूं निकालकर यह बड़ा वह बड़ा तोड़ा जादा है यह काफी बढ़ा है लेकिन इससे हम ऐसे स्नों उठाकर सेंख सकते हैं देखो कितनी बड़ी अलग रही हैं काफी मुलायम सी लग रही है कितनी अच्छी है स्नों अब पढ़ती हुई अच्छी लगती है अब जैसे यह स्नों को उठाना भी इतना मुश्किल नहीं है क्योंकि यह हल्की होती है लेकिन अगर हमें इसको अभी नहीं उठाया और शाम तक बेट किया बारिश हो जाएगी इसमें पानी भर जाएगा और बाद में इसको उठाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा मेरे शूज के अंदर स्नों चली गई है अभी क्योंकि शूज के ऊपर तक स्नों पड़ी हुई है जब मैं पैर रखता हूँ तो फिर स्नों शूज के अंदर चली जाती है और यह है गाड़ी अब गाड़ी भी पूरी के पूरी कर्वर हुई है अब नीशक गाड़ी के टायर्स तक में आपको दिखाता हूँ हाफ टायर पूरा बढ़ा हुआ है और आगे देखो गाड़ी के यह फर्स्ट बिंडव है वहां पर उपर दक आई हुई है सनों इसकी तरह बढ़ी है और यह है गाड़ी गाड़ी भी गाड़ी के अंदर सो मेरा के देखो यहां पर फिल हो जाए इतनी जारा सनों पड़ी हुई अगर करने के लिए अगर केनड़ा में आते हो तो तो यह सारी चीजों के लिए रड़ी रहना क्योंकि दिस जन नॉर्मल लाइफ लेकिन बहुत सुंधर वैदर हो रहा है agora देखो ठीको वाव हवा चल रही है मेरी तरफ की और मैं पूरा बार गया उन स्नौ से अब देखो आगे स्नौ उठाने वाली गाड़ी भी आ गई है वहाँ पर अब ये स्नौ उठाएगी सारी की सारी पर हमें अपने घर के उठानी बढ़ेगी अब यहां से नीचे उतरना भी मुश्किल हो तो देखो अभी मैं अच्छे से बर्च उकाऊं स्नौ से और अभी आजी स्नौ भी नहीं उठी है और उपर से स्नौ पड़ भी रही है मुझे यह नहीं पता अभी पहर बारावेज तब ज्यादा स्नौ पड़ेगी अगर तो ज्यादा पड़ी तो फिर इसको उठाने का भी कोई फाइदा नहीं है लेकिन होफुली जितनी उठा रहा हूं मैं और जितनी अब तक पड़ी है उससे तो कम ही पड़ेगी ताकि बाद में हमें प्रोब्लम ना आए तो आपको करना क्या है अगर आप किसी घर में रहते हो जब जब ऐसी सनो पड़े कुछ 8-10 गंटे लग हइसा पोई आखर अब यह वाली चीज चेंग संटी करती है कि आप इसको एंजॉई कर तो या फिर रिग्रेट करते अब मैं काफी बार हो ता है कि यार कैमरे में देखने में बहुत जारा सुन्दा लग रही है असल में भी बहुत सुन्दा लग रही है और उपर से इतनी वाइट वाइट हुई पड़ी है लेकिन अभी लोग चल कर गए अपना मज़ा है यार हर एक चीज का अब कैना में यह बला मौसम आपको मिलेगा य लेकिन मैं आपके एक बार उसा देता हूं और अंटेरियो में आ रहे हो नोवा स्कोशिया में आ रहे हो और किसी भी जगे पर आ रहे हो आपको सुनो तो मिलेगी मिलेगी अगर आप कम स्नो देखना जाते हो यू कन कम टूबर वहां पर भी स्नो पड़ती है लेकिन कम दालना टैंपरेचर जितना ज्याधा कम नहीं है जिसके वएसे अभी जे जो स्नो पड़ रहे है जो नीचे गिरकर फ्रीज नहीं हो रही जम नहीं रही और इसका पानी बन रहा है जिसके वएसे अब यह सारा का सारा स्लिपरी होने लग जाएगा और जो नीचे है ओल्ड़ और अब यह जो इतनी जादा तनो हो गई है इसको उठाना बे मुश्किल हो रहा है इसको उठाकर साइड पर रखना भी मुश्किल हो रहा है क्यों यह कापी जादा अभी हैवी हो रही है अर्बड़ कर दो चुट सिकाना सी इजान के और हो सब्चै की सब्चैने हु़ नहीं हैं cần क्वशड़ कीचका हैं तो इज सी Notes बैंड बजगी है बाइसाब अगर आपने एक्सराइज करनी है ना तो फिर स्नौ उठा लिया करो उससे इनफ एक्सराइज हो जाती है अगर इतनी जादा जगे हो स्नौ उठाने के रिए बहुत जारा स्नौ है वाट लगी पूरी तरह से इसनी ठंट में गर्मी लग रही है सांस फूल गई है इतनी सारी स्नौ उठाने के बाद अभी भी बहुत पड़ी हुई है और सडक पूरी स्नौ से फुल हुई है अब नीचे देखो यहां तक क्लियर की है मैंने अब आगे सडक है लेकिन सडक पारी बहुत जादा पड़ी हुई है तनो सो इस इस माई शू और देखो मेरे शू के ऊपर था कैस नो अब गाड़ी इतनी ऊची नहीं है जिसके बएसे अगर गाड़ी पीशे करेंगे तो यहां पर फसी आएगी तो अब यह भी क्लियर करनी पड़ेगी सारी और उसके साथ साथ आगे सडक पर पड़ी हुई आभी तक अज राग नुसारी स्नों फ्रीज हो यारी माइन तर ठारा डिंगरी है खेता खेता वार ने नहीं स्नों बानी जुरूर्ट थेकले त्रेटा अगे कर गुंए कर आप दर अब अब जो फट्रीज में पड़ती है नहीं है बाई साहब तो दिस इस माई स्ट्रीट अब मैं अपनी स्ट्रीट के बिल्कुल में खड़ा हूँ आओ इस इस दे रोड यह रोड है जिस जहां से गारिया जाती है आपको दिख रहे है कहीं पे रोड दूर दूर तक देखो पीशे तक आपको लग रहा होगा कि पदा नहीं कित मैदान में खड़ा हूँ आओ मैं यहां पर बर्फ पढ़ रही है अब इतनी बर्फ कैनडा में पढ़ती ही पढ़ती है आप कहीं भी रह लो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको स्नौ में रहना है सब्सक्राइब रहन करी है अब तक उठा देते हैं सिटी वाले स्नौ पढ़ती है लेकिन इन्होंने अभी तक उठाई नहीं है क्योंकि शायद दपहर 12 एक वीज तक पढ़ेगी इसलिए और कोई और भी नहीं उठा रहा आपने घर के बाहर से लेकिन दपहर को तो और पुरी हालत होने सी अगर मैं उठाता तो सो दिस इस सोल्ट देखो अब स्नौ ठाने के बार सोल्ट भी शिटकना पड़ता है ताकि अगर फ्रीज हो गई तो बार में पंगा पड़ता है बहुत जादा तो अभी सोल्ट अगरा डाल रहे हैं लेकिन अभी इतना जादा साइदा है निस नो पढ़ रही देखो दूर तक वहां तक भी किसी ने उठाई हुई इसी सब में रोड यहां से काफी जादा गाड़िया निकलती है और जादा में रोड है लेकिन वहां से भी नहीं उठाई हुई और क्या हालत बनी हुए यहां लोग सभी अपने घर पर ही हैं अज मिए लगता नहीं जाना परता है काम पे उनको जाना ही पड़ेगा चाहे जितना मर्जी स्टोम आ जाए जैसे होस्पिटल्स और अभी गाड़ी क्लियर कर रहे हैं देखो गाड़ी की बुरी हालत हुई है लेकिन क्लियर कर दी है ओके तो अभी हम ट्राइब करने लगे है कि गाड़ी निकलती तो इस नोट 4x4 दिस इस फ्रंट वील ड्राइव कार तो स्नौ स्रॉम में 4x4 चाहिए होती है जो कि आपके गाड़ी को पावर दे और पुछ करें और अगर इसके पिछले टायर कही मिं फसी है तो फिर उनको पावर नहीं मिलेगी और वो चलेगी नहीं फिर फिर रिसकी त पीशे से सारी कलियर करती है बहुत सारा स्वाइब नीचे कहां तक आई हुई है गाड़ी के अंदर कैनडा में सारा कुछ बढ़ी है लेकिन यह स्नौ है यह बहुत तंग करती है अब यही अगर फ्रीज होती ना स्नौ फिर नहीं होनी थी अब देखो पानी भी हाँ वाटर में निकल रहा है और फिर यहां पर हम नौर्मल पाने डाले ना कैनडा में और चीज़ लाकि ना कि बाल ता ना यहां पर सद्यो में तो इसके लिए एक सपेशल वोटर आथा है विए बाहर से बाए करना वड़ता है योग हो विए भी नहीं होता तो जिसके वह नहीं चलता रहता है तो वह वह पानी ढालते हैं तो अभी ट्राइब करते हैं कि गारी निकलती है यह नहीं एक तो यहां पर कितनी ज्यादा यह स्नौ यह कठी हुई है मेर्ल्स पर चारो तरफ पिसे में ने स्नौ उठा दी है सारी चलो अभी तक तो निकल रही है चल रही है और अधेभी घाटी चल रही है क्योंकि मैंने इसनी ज्यादा महिनत से ट्लें एक हुए है रही देखो थे क्ली चल्रों है हाव विह हमने अपमनी कारिनी शुरू कि आधा हुए ताह हम रही हम यह क्ली निकल जगे जगे पर इतनी अच्छे से उसने स्वीड क्लीन किया फिर भी देखो नीचे से सड़क नहीं दिख रही है तो देखो गाड़ी अभी हमारी जाद हो रही है लेकिन पजाने कहां तक जाएगी अभी नीचे उतरे हैं सड़कों का हाल देखो क्या बढ़ा हुआ है सड़को और बसीद अभी चलनी शुरू हो गई है बाहर बाहर मौसम यार कितना जाला संदर लग रहा है वाओ तो यहां पर सड़के देखो अब कैसी लग रही है अब यह ना जब थोड़ी सी बस बारिश होने की जरूरत है और यह सारी जो सनो है यह कीचर बन जाएगा और तब मच मच्छी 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 हो जाता है तब सारा थोड़ा इसी बारिश होने जरूरत है और यह सारा का सारा कीचर बन जाएगा तब जो चलकर जाते हैं उनको बहुत जाला मुश्किल होती है चलकर जाने वालों को तो हर एक वैदर में मुश्किल होत तो यह स्नौ बहुत तेजी से उड़ेगी तो जो भी पीशे वाली गाड़ी जा रही होगी उसकी स्नौ याखर गिरेगी अब ऐसे फिर बहुत बड़े बड़े एक्सिदेंस होते हैं क्योंकि हाईवे के उपर अगर इतनी स्नौ में आप ब्रेक भी लगाओगे तो फिर गाड के लिए क्योंकि जो बहुत जूरी था जिसके लिए गारी निकार नहीं पड़नी थी और साथ में मैंने सोचा कि आपको बाहर आजर अव्यूद खाया जाए स्नौ का कर दो क्योंकि फिसके इतनी सिर्फ último ओेरो खिर तो आपको भी ऑाल को बदानी से गपको नहीं आपको आपको ऑगरोलानिस कर दो कि खटूलांषों को भी दो का झाल झाल मैंने कितनी पावर दी हुई है गाड़ी को लेकिन गाड़ी नहीं जा रही हो फ्रंट मील हो या फिर गाड़ी अगर रेर पील हो उनको जडाना बहुत मुश्किल होता इसपेशली अगर गाड़ी लाइट मेड की हो तेकिन अभी हम आगए हैं ऑपर अवपर यहां से नीची तो यहां पर इजली चल जाएगी जहां पर इटैंशन नहीं है डाउन टाउन हैलिफेक्स में हम पहुंच चुके हैं तो इस आप जो स्टीट्स ऑफ डाउन टाउन इन स्नॉस्टॉप अच्छ झाऊन टाउन बंगगी जाउन खीज़गी जाउन झाली चुके हैं कि देखो अभी बच्चे भी स्नौ उठा रहे हैं अपने अपने घर की देखो स्नो स्टो में डाउन टाउन यहां का कुछ ऐसा दिखता है हलेफेक्स की अभी बढ़ने लगी है पहले थन्ड नहीं थी और आज रात को मेरी आंके तो वैसे नहीं कुलती और यहां स्नौ की वैस सारा ठंड हो गई है एक तम से टेंपरेचर ना भी किरना शुरू हो गया और आज रात तक टेंपरेचर माइनस अथारा माइनस बीस निगरी जाएगा तो अभी अगले दिन की सुबह हो चुकी है कल अमने स्नौ बगयरा उठाई सोल्ट बगयरा डाला अपना सारा कुछ दे देखो तो बहुत बढ़िया दूप निकली हुई है देखो कितनी अच्छी दूप लग रही है यार मतलब देखने को लगी नहीं रहा कि ऐसा इतनी ठंड हो सकती है बाहर लेकिन बहुत ठंड है बहुत जाला ठंड है लेकिन चलो दो मिनट आप देख लो जिरा ओमाइगा बुरी हालत हो रही है हवा देखो कितनी चल्दी है देखो यहां यहां पर हमने सोल्ट डाला था ना वहां वहां से स्नो पिगल गई है इसलिए सोल्ट डालना रोड़ी है यहां पर रास्ता बन गया चलने के लिए अभी भी बिल्कुल बैसी की बैसी है एक परसन भी नहीं तैज होती है जिसकी वेसे वोड पूरा क्लियर है लेकिन हमारा ड्राइब देखो भरा हुआ स्नौव के साथ इधर भी बड़ा हुआ है और इधर देखो हमारा बैक यार्ड देखो कितनी जादा जहों सीडियां देखो भरी हुई है सनो के साथ ठंड बहुत ज्यादा हुई पड़ी है तो अभी उससे भी अगला वड़ा दिन आ गया है और अभी तक भी बाहर सनो वैसी की वैसी है तो मैंने सोचा कि अगर अभी मैं आज रास को व्लोग डालूगा जब ला तो लोग खतम करने से पहले क्यों ना आपको एक लाइव अपडेट देती जाए कि बाहर दो जिनों बाद क्या हालत है जब स्नो स्टॉम आया था उसके बाद और अभी सबसे पहले मैं आपको वैजर चेक करवाता हूं कि यहां पर वैदर कैसा है सो हैर इसी वक्त यह है ना माइनस सिक्स डिक्री फील्स दाइक हुआ है माइनस सभी चल रहा है लेकिन माइनस तेरा तक जाएगा जैसे कि आप देख रहे हो उसके साथ साथ अब आप यह से यह देखो पूरा आप वैदर देख रहे हो ना फुल वीकर जैसा मैंने आपको कहा था कि स्नो काफी कम पढ़ती अगर एक बार बाकी मैं आपको बाहर की हाला तो भी दिखाता हूं कितनी बढ़िया धूप निकली हुई थी आज अभी तो संसेट हो रहा है अभी शाम हो गई है और शाम के कुछ पांच बजगे हैं इसके वेसे संसेट हो रहा है लेकिन सनो अभी वैसी की वैसी ही है देखो मारा ड्राइ पूरे बुरे रोड अच्छे सेट हो चुके है और जो फुट पांच बगएरा है वो तो उसी दिन क्लियर कर देते हैं जोने चल कर जाना है उनको इतनी प्रॉब्लम नहीं होती जिस दिन स्टॉम आना होता है बस उसी दिन सबसे जार प्रॉब्लम होती है उसके कुछ गंट तो इसका कोई इतना फर्क निपड़ता तो अब इन पर स्नौ दीरे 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 पिकलेगी जैसे यासे टेमपरेचर बढ़ेगा लेकिन उसको अब काफी जाना टाइम लेगा एनवेस तो आज का व्लोग बस यहीं तक रखना था मैंने आपको सारा विश्य दिखाना जाना लेकने में तो रहेट लेकिन एक टाल येडार टाइम डीरे ये यहीं जाना सब्सक्रेव करना वीडिये गार लाइक खरना कमें कर कर दो खरना क्या देक वीडियो और है वीडियो आज थे वहलागी स्टेह मस्तीय सेफ नेमजी दिखना दाव लोग सूआ द़्ू री झाल झाल